Hello friend, welcome my channel voice of Deepak Raj. तो दोस्तों आज एक नया वीडियो लेके आ गया हूँ lic का आप लोगों के लिए, जो lic का धमाकेदार प्लान है, lic धन संचय प्लान नंबर 865। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो है हमारे सर जो है श्याम कुमार डेवलपमेंट ऑफिसर जो है इस वीडियो में पूरा जो है आपको बारीकी से पूरा हिंदी में समझाया है। तो इस वीडियो को आप लोग जो है एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि ये lic का सबसे अच्छा प्लान है धन संचय 865, जो 5 साल तक जो है आपको बीमा भरने के बाद जो है आप इसमें मैच्योरिटी प्लस पेंशन भी ले सकते हो। तो पूरा डिटेल जो है हमारे सर श्याम कुमार बताए हैं। तो इस वीडियो को आप लोग ज़रूर पूरा देखना, और चैनल पर नए आए हो तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि इस चैनल पे मैं ऐसी वीडियो जब भी लाऊं तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं सीधी इस प्लान के बारे में डिटेल आपको बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
शेयर मार्केट और बैंक ब्याज दर के घटने बढ़ने जैसी अनिश्चितताओं के इस दौर में गारंटीड मैच्योरिटी देने वाली स्कीम जिसकी मैच्योरिटी टैक्स फ्री हो और साथ ही अनहोनी की स्थिति में फैमिली को रिस्क कवरेज भी प्रदान करता हो, ऐसी इन्वेस्टमेंट स्कीम का अपना एक अलग महत्व हो जाता है। इसी का ख्याल करते हुए lic एक ऐसी पॉलिसी लेकर आई है जिसका नाम है lic धन संचय प्लान नंबर 865। इस वीडियो में आप इस पॉलिसी के जरूरी सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं को बिल्कुल ही आसान शब्दों में उदाहरण सहित जानेंगे। आगे बढ़ने से पहले मेरा आग्रह होगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं या फिर आपने इसे अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करके अवश्य जुड़ जाएं, क्योंकि ऐसी ही और वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूं। इस धन संचय पॉलिसी में आपको मिलता है 4 यूनिक बेनिफिट्स। नंबर 1, इस पॉलिसी में आपको मिलता है रेगुलर या लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन में वार्षिक प्रीमियम का 11 गुना और सिंगल प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन में भी सिंगल प्रीमियम का 11 गुना तक रिस्क कवरेज। फॉर एग्जाम्पल, माना अगर रेगुलर या लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन में वार्षिक प्रीमियम पचास हजार रुपये है तो अनहोनी होने पर नॉमिनी को पचास हजार का 11 गुना मिलेगा, अर्थात पाँच लाख पचास हजार रुपया दिया जाएगा। उसी प्रकार अगर सिंगल प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन में सिंगल प्रीमियम 5 लाख रुपया है तो अनहोनी होने पर नॉमिनी को कुल 55 लाख रुपया अर्थात 11 गुना का भुगतान होगा। डिटेल में हम लोग इसे आगे एग्जाम्पल में देखेंगे। नंबर 2, पॉलिसी में दी जाने वाली मनी बैक और मैच्योरिटी दोनों ही गारंटीड होगी, अर्थात कब कब कितना कितना मिलेगा यह आपके पॉलिसी बॉन्ड में लिखा होगा। नंबर 3, पॉलिसी में 5 वर्ष की छोटी टर्म से लेकर 15 वर्ष तक का टर्म उपलब्ध है। दोस्तों, lic policy एक लंबी अवधि की योजना होती है और हम हमेशा चाहते हैं कि पॉलिसी की अवधि थोड़ी छोटी हो तो अच्छा हो। इस धन संचय पॉलिसी में आप 5 वर्ष तक की छोटी अवधि के लिए निवेश कर सकते हैं। नंबर 4, बच्चों के एजुकेशन के प्रोविजन के लिए यह एक बेहतरीन पॉलिसी है जिसे आप अपने, अपने 3 वर्ष और उससे अधिक की उम्र के बच्चे के लिए 5, 10 और 15 वर्ष की पॉलिसी टर्म के लिए ले सकते हैं। और जैसे ही बच्चा 18 वर्ष का होगा उसे हर वर्ष एक गारंटीड इनकम मिलना शुरू होगा।
आगे जब हम लोग एग्जाम्पल देखेंगे तो ये बातें वहां और भी क्लियर हो पाएंगी। पॉलिसी को लेने की कुछ कंडीशंस हैं जो इस प्रकार हैं। इस पॉलिसी को आप दो तरीके से प्रीमियम का भुगतान करके ले सकते हैं। पहला, रेगुलर या लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट करके और दूसरा, सिंगल प्रीमियम पेमेंट करके। रेगुलर प्रीमियम पेमेंट का मतलब हुआ अगर पॉलिसी 15 वर्ष की है तो प्रीमियम भी 15 वर्ष ही जमा करना है। और लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट का मतलब हुआ अगर पॉलिसी 15 वर्ष की है तो प्रीमियम 15 वर्ष से कम समय तक जमा करना है। रेगुलर या लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट में दो ऑप्शन अवेलेबल हैं। Option A, level income benefits, इसके अंतर्गत पॉलिसी टर्म की समाप्ति के बाद मिलने वाली बेनिफिट्स सभी वर्षों के लिए एक समान ही रहेगी। और option B, increasing income benefits, इसके अंतर्गत पॉलिसी टर्म की समाप्ति के बाद मिलने वाली बेनिफिट्स की रकम 5% वार्षिक बढ़ती चली जाएगी। सिंगल प्रीमियम पेमेंट में भी दो ऑप्शन अवेलेबल है। Option C, single premium level income benefits, अर्थात पॉलिसी के अंतर्गत मिलने वाली बेनिफिट्स सभी वर्ष एक समान होगी। और option D, single premium enhanced cover with level income benefit, इस ऑप्शन के अंतर्गत पॉलिसी कवरेज तो बढ़ जाएगा पर पॉलिसी बेनिफिट्स ऑप्शन सी की तरह ही सभी वर्ष एक समान ही होगा। आगे आप इसे और अच्छे से समझेंगे। अब आइए एंट्री एज को देखते हैं। ऑप्शन ए और बी के लिए 3 से 50 वर्ष की उम्र, ऑप्शन सी के लिए 3 से 65 वर्ष और ऑप्शन डी के लिए 3 से 40 वर्ष की उम्र होनी चाहिए। Policy term, policy option A के लिए 10 वर्ष और 15 वर्ष है, ऑप्शन बी के लिए भी 10 वर्ष और 15 वर्ष है। उसी प्रकार ऑप्शन सी के लिए पॉलिसी टर्म 5 वर्ष, 10 वर्ष और 15 वर्ष है और ऑप्शन डी के लिए भी पॉलिसी टर्म 5 वर्ष, 10 वर्ष और 15 वर्ष ही है। एक बात का ध्यान यहाँ रखना आवश्यक होगा कि पॉलिसी टर्म की समाप्ति पर पॉलिसी होल्डर की न्यूनतम उम्र 18 वर्ष की होनी चाहिए। उदाहरण के लिए 3 वर्ष के बच्चे के लिए पॉलिसी टर्म 15 वर्ष होगा, पर अगर बच्चा 8 वर्ष और उससे अधिक की उम्र का है तो वह 10 वर्ष और 15 वर्ष दोनों में किसी भी पॉलिसी टर्म का चुनाव कर सकता है। और 13 वर्ष उससे अधिक की उम्र के बच्चे के लिए आप 5, 10 और 15 तीनों में किसी भी पॉलिसी टर्म का चुनाव कर सकते हैं। यहाँ आपने यह देखा कि इन सभी केस में पॉलिसी टर्म की समाप्ति पर बच्चे की न्यूनतम उम्र 18 वर्ष हो रही है। प्रीमियम पेमेंट टर्म 10 वर्ष पॉलिसी टर्म के लिए 5 वर्ष और 10 वर्ष है और 15 वर्ष पॉलिसी टर्म के लिए 5 वर्ष, 10 वर्ष और 15 वर्ष में किसी भी पीपीटी का चुनाव आप कर सकते हैं। ऑप्शन सी और डी में चूंकि सिंगल प्रीमियम पेमेंट ऑप्शन है, अतः इन दोनों ही ऑप्शन में पीपीटी 1 अर्थात सिंगल ही होगा। पे आउट पीरियड, जिसे आप साधारण भाषा में मनी बैक कह सकते हैं, ऑप्शन ए और बी दोनों में मनी बैक पॉलिसी टर्म की समाप्ति के बाद अगले उतने ही वर्षों तक मिलेगा जितने वर्ष का पीपीटी प्रीमियम पेइंग टर्म चुना गया है। फॉर एग्जाम्पल, अगर पीपीटी पाँच वर्ष की है तो मनी बैक पाँच वर्ष मिलेगा, दस वर्ष की है तो दस वर्ष और पंद्रह वर्ष की है पीपीटी है तो मनी बैक भी पंद्रह वर्ष ही मिलेगा। वहीं ऑप्शन सी और डी में यह राशि उतने वर्षों तक मिलेगी जितने वर्ष का पॉलिसी टर्म चुना गया है। मिनिमम और मैक्सिमम प्रीमियम, ऑप्शन ए और बी यानी रेगुलर और लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट के लिए वार्षिक प्रीमियम मिनिमम तीस हजार से लेकर मैक्सिमम प्रीमियम की कोई लिमिट नहीं है। उसी प्रकार ऑप्शन सी और डी यानी सिंगल प्रीमियम पेमेंट के लिए भी सिंगल प्रीमियम मिनिमम दो लाख से लेकर मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है। Minimum sum assured on death, option A और बी दोनों में minimum sum assured on death minimum वार्षिक प्रीमियम जो कि तीस हजार है का ग्यारह गुना अर्थात तीन लाख तीस हजार होगा। ऑप्शन सी में मिनिमम सिंगल प्रीमियम जो कि दो लाख है का 1.25 टाइम्स अर्थात दो लाख पचास हजार रुपया minimum sum assured on death होगा। उसी प्रकार ऑप्शन डी में मिनिमम सिंगल प्रीमियम का ग्यारह गुना अर्थात बाईस लाख रुपया minimum sum assured on death होगा। उदाहरण के लिए अगर कोई व्यक्ति पांच लाख रुपया ऑप्शन डी में एकमुश्त जमा करते हैं और दुर्भाग्यवश उनके साथ कोई अनहोनी हो जाती है तो उनके नॉमिनी को जमा धन का ग्यारह गुना अर्थात पचपन लाख रुपए का भुगतान किया जाएगा। तभी मैंने पॉलिसी के यूनिक बेनिफिट्स नंबर वन में यह बताया था कि यह पॉलिसी एक हाई रिस्क कवरेज प्रदान करने वाली पॉलिसी है, जहां आपको जमा धन का ग्यारह गुना रकम तक का रिस्क कवरेज प्रदान किया जाता है। इस पॉलिसी के साथ आपको कुल पांच राइडर्स का विकल्प भी मिलता है। पहला, L I C accidental death and disability rider, दूसरा L I C accident benefit rider. आप उपरोक्त दो में से किसी एक को ही ले सकते हैं। तीसरा L I C new term assurance rider, चौथा L I C new critical illness benefit rider और पांचवा premium waiver benefit rider. Rider एक अतिरिक्त बेनिफिट होता है जिसे आप अपने मूल पॉलिसी के साथ बस थोड़ा सा अतिरिक्त प्रीमियम देकर ले सकते हैं। इन सभी राइडर्स के फीचर्स एंड बेनिफिट के ऊपर एक डिटेल वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है, आप देख सकते हैं। अब आइए समझते हैं कि इस धन संचय पॉलिसी में पॉलिसी टर्म की समाप्ति पर कैसे कैसे और कितना कितना मिलेगा और इसका कैलकुलेशन कैसे किया जाता है। इस धन संचय पॉलिसी में पॉलिसी टर्म की समाप्ति के बाद दो तरह का maturity return benefit policy holder को दिया जाता है। पहला, गारंटीड इनकम बेनिफिट, जिसे आप मनी बैक भी कह सकते हैं। यह guaranteed income benefit policy term की समाप्ति के बाद ठीक अगले उतने ही वर्षों तक मिलेगा जितने वर्ष का पीपीटी प्रीमियम पेइंग टर्म चुना गया था। उदाहरण के लिए दस वर्ष पॉलिसी टर्म, पांच वर्ष पीपीटी प्रीमियम पेइंग टर्म के लिए ली गई हो तो पॉलिसी टर्म की समाप्ति पर अगले पांच वर्षों तक पॉलिसी होल्डर को गारंटीड इनकम बेनिफिट अर्थात मनी बैक दिया जाएगा।
इस गारंटीड इनकम बेनिफिट का कैलकुलेशन एक फॉर्मूला के आधार पर किया जाएगा जो इस प्रकार है। गारंटीड इनकम बेनिफिट बराबर एनुअलाइज्ड प्रीमियम या single premium into GIB multiple into modal factor for GIB. यह जीआईबी मल्टीपल ऑप्शन ए और बी के लिए अलग और ऑप्शन सी और डी के लिए भी अलग-अलग है और इसका चार्ट इस प्रकार है। उसी तरह चारों ऑप्शंस के लिए मॉडल फैक्टर फॉर जीआईबी का चार्ट भी स्क्रीन पर है। दोस्तों, अब इन सभी फैक्टर्स का एक एक करके चर्चा करने से यह वीडियो काफी लेंदी हो जाएगा और याद भी नहीं रहेगा, इसलिए बेहतर है कि आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर सबसे आसान होगा कि इस पॉलिसी के प्रीमियम कैलकुलेटर का लिंक भी मैंने नीचे शेयर कर दिया है। आप अपनी उम्र और पॉलिसी टर्म के अनुसार कैलकुलेट कर सकते हैं और वहीं से गारंटीड इनकम बेनिफिट अर्थात मनी बैक में कितना रकम मिलेगा, कब कब मिलेगा, यह भी जान सकते हैं। दूसरा, guaranteed terminal benefit. Guaranteed income benefit के लास्ट पे आउट के साथ एक मुश्त रकम मैच्योरिटी के तौर पर ही दी जाती है, जिसे गारंटीड टर्मिनल बेनिफिट कहा जाता है। गारंटीड टर्मिनल बेनिफिट का कैलकुलेशन भी एक फार्मूला बेस्ड है जो ऐसे कैलकुलेट किया जाता है। Guaranteed terminal benefit is equal to annualised premium अथवा single premium into GTB multiple into modal factor for GTB. Option A, B, C और डी चारों के लिए जीटीबी मल्टीपल और मॉडल फैक्टर फॉर जीटीबी के चार्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दिया गया है, आप देख सकते हैं, या फिर प्रीमियम कैलकुलेटर के लिंक को खोलकर अपनी एज, पॉलिसी टर्म, प्रीमियम के हिसाब से आप मिलने वाली गारंटीड टर्मिनल बेनिफिट को जान सकते हैं। अब अगर आप चाहते हैं कि गारंटीड इनकम बेनिफिट और गारंटीड टर्मिनल बेनिफिट न लेकर पॉलिसी टर्म की समाप्ति पर ही एक मुश्त मैच्योरिटी ले लें, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, पर इसके लिए शर्त यह है कि पॉलिसी टर्म की समाप्ति से कम से कम तीन महीने पहले ही मैच्योरिटी बेनिफिट लमसम लेने संबंधी एप्लीकेशन ऑफिस को देना होगा। अब यह लमसम मैच्योरिटी, जिसे सम एश्योर्ड मैच्योरिटी भी कहा जाता है, कैसे निकाला जाएगा और कितना मिलेगा वह एक कैलकुलेशन पर आधारित होगा। लमसम मैच्योरिटी या sum assured on maturity is equal to annualised premium और अथवा single premium into maturity benefit multiplier. यह maturity benefit multiplier chart option A, B, C और डी के लिए इस प्रकार होगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है, आप डिटेल में देख सकते हैं। इस पॉलिसी के ऊपर लोन और सरेंडर की सुविधा भी उपलब्ध होगी। ऑप्शन ए और बी में लोन दो वर्ष की प्रीमियम पेमेंट के बाद आप कभी भी ले सकते हैं। ऑप्शन सी और डी में पॉलिसी के तीन महीने के बाद आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सरेंडर ऑप्शन ए और बी के पॉलिसी को आप दो वर्ष के बाद कभी भी सरेंडर कर सकते हैं। ऑप्शन सी और डी के पॉलिसी को पहले तीन वर्ष के भीतर सरेंडर करने पर सिंगल प्रीमियम का पचहत्तर परसेंट और तीन वर्ष के बाद सरेंडर करने पर सिंगल प्रीमियम का नब्बे परसेंट रकम सरेंडर वैल्यू के रूप में आप पा सकते हैं। पर मेरा सलाह होगा कि आप पॉलिसी को सरेंडर ना करें, इसमें आपको हमेशा नुकसान ही होता है। अधिक जरूरत होने पर यह बेहतर है कि आप पॉलिसी के ऊपर लोन ले लें। अब आइए दो छोटे-छोटे एग्जाम्पल के माध्यम से इसके रिटर्न को समझने का प्रयास करते हैं। माना मिस्टर राजू अपने एक तीन वर्ष के बच्चे की पढ़ाई के उद्देश्य से एक लाख सालाना प्रीमियम की एक धन संचय पॉलिसी पंद्रह वर्ष पॉलिसी टर्म और पाँच वर्ष प्रीमियम पेइंग टर्म के लिए लेते हैं, जिसके लिए विथ जीएसटी उन्हें एक लाख चार हजार रुपया पाँच वर्षों तक जमा करना होगा। पॉलिसी का मैच्योरिटी सम एश्योर्ड आठ लाख अड़तालीस हजार दो सौ अस्सी रुपया और डेथ सम एश्योर्ड ग्यारह लाख रुपया होगा। पॉलिसी टर्म की समाप्ति पर जब बच्चा अठारह वर्ष का होगा तभी से हर वर्ष उसे गारंटीड इनकम बेनिफिट के रूप में अगले पाँच वर्षों तक सालाना टैक्स फ्री एक लाख बयालीस हजार तीन सौ अस्सी रुपया मिलेगा और पाँचवें वर्ष के अंत में दो लाख अड़सठ हजार तीन सौ तीस रुपया tax free guaranteed terminal benefit भी मिलेगा। अर्थात दोनों रकम मिलाकर अठारहवें वर्ष से तेईसवें वर्ष की उम्र तक उस बच्चे को एक लाख बयालीस हजार तीन सौ अस्सी करके पांच बार बराबर सात लाख ग्यारह हजार नौ सौ रुपया प्लस अंत में दो लाख अड़सठ हजार तीन सौ तीस रुपया यानी कुल नौ लाख अस्सी हजार दो सौ तीस रुपया एजुकेशन के लिए मिला। अब अगर दुर्भाग्यवश प्रीमियम भुगतान अवधि के दौरान मिस्टर राजू के साथ कोई अनहोनी हो जाती है और पॉलिसी में प्रीमियम वेवर बेनिफिट लिया गया है तो बचे सभी वर्षों के लिए प्रीमियम माफ कर दिया जाएगा और पॉलिसी के सारे बेनिफिट्स पहले जैसे ही मिलेंगे। यही कारण है कि पॉलिसी के यूनिक बेनिफिट्स में मैंने बताया था कि इस धन संचय पॉलिसी के माध्यम से आप अपने बच्चों के एजुकेशन का बेहतर प्रोविजन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको पॉलिसी का छोटा टर्म चुनने का ऑप्शन मिलता है और बच्चे को ठीक उसी वक्त पैसा मिलता है जिस वक्त उसे इसकी जरूरत होती है। एक और महत्वपूर्ण बात यहाँ ध्यान देने योग्य है कि अगर मिस्टर राजू चाहें तो गारंटीड इनकम बेनिफिट और गारंटीड टर्मिनल बेनिफिट अलग-अलग ना लेकर पॉलिसी टर्म की समाप्ति अर्थात पंद्रहवें वर्ष ही पूरी मैच्योरिटी रकम जो कि आठ लाख अड़तालीस हजार दो सौ अस्सी रुपया है एकमुश्त ले सकते हैं। एग्जाम्पल टू, अब यही मिस्टर राजू अगर यही पंद्रह वर्ष पॉलिसी टर्म की पॉलिसी एक मुश्त प्रीमियम देकर विथ जीएसटी पाँच लाख बाईस हजार पाँच सौ रुपया प्रीमियम जमा करके लेते हैं तो ऑप्शन सी में policy sum assured on maturity और सम एश्योर्ड ऑन डेथ दोनों दस लाख उनचालीस हजार एक सौ पचास होगा।
पंद्रहवें वर्ष के अंत से ही पॉलिसी टर्म की समाप्ति पर सालाना इक्यासी हजार रुपया लगातार पंद्रहवें लगातार पंद्रह वर्ष तक मिलेगा और पंद्रहवें वर्ष के अंत में गारंटीड टर्मिनल बेनिफिट के रूप में चार लाख चौंसठ हजार पचास रुपया भी मिलेगा। अर्थात कुल मिलाकर मिस्टर राजू को इक्यासी हजार रुपया करके पंद्रह वर्ष यानी बारह लाख पंद्रह हजार रुपया और गारंटी टर्मिनल बेनिफिट का चार लाख चौंसठ हजार पचास रुपया मिलाकर कुल सोलह लाख उन्नासी हजार पचास रुपया टैक्स फ्री रिटर्न मिला। दोस्तों, इसके बाद भी अगर कोई सवाल आपका रह जाता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें और अगर आपको यह लगता है कि मैंने इस पॉलिसी को समझाने में एक, एक ईमानदार प्रयास किया है तो इसे आप अपने जानने वालों के बीच शेयर भी अवश्य कर दें। समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।